नमस्कार उत्राखन साइंस एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्राध्योगे की आधारित विज्ञान शिक्षा सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्दती में सम्यक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए। शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्षित, इकंटेंट, सुदूर, छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशन एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा। धन्यवाद। आईए यहां पे काफी जरूरी प्रश्ण पे ध्यान दें। इस प्रश्ण को मैं इसलिए जरूरी कह रही हूँ कि मैंने बहुत सारे विद्धालों के इंटर्नल एक्जाम के पेपर में भी इस प्रश्ण को पाया है। इसको बहुत सारे प्राक्टिस पेपर में भी पाया ह और इस तरीके का प्रश्ण आपको परीक्षा में मिलने की काफी जादा चांसेज हैं तो यह कोश्चन बहुत ध्यान से पढ़िए और मेरे साथ साथ करिए अगर आपको प्रश्ण पढ़ने के बाद असा लगता है कि आप स्वयम ही इस प्रश्ण को कर सकते हैं हल तो आप करि और इसका परिमाप 144 है इस त्रिबुझ का शेत्रफल ग्याद कीजिए और इस त्रिबुझ की सबसे बड़ी बुझा के संगत उचाई भी ग्याद करिए सबसे पहले एक यहाँ पे रफ आकरिती बना लेते हैं क्योंकि हमने बुझाओं का परिमाप दिया गया है और परिमाप देखकर के यह तो बात एक समझ में आ रही है कि ये जो हमारे पास त्रिबुज है ये एक विशम त्रिबुज है और इसकी सारी बुजाएं जो है वो अलग-अलग माप की है तो एक त्रिबुज की बुजा ऐसी है जो की तीन भाग के बराबर होगी और दूसरी चार भाग के और तीसरी पांच भाग के और किसके भाग हो रहे हैं परिमाप के भाग हो रहे हैं जिसका कुल योग है 144 cm तो सबसे पहले हम एक बात मान लेते हैं यहाँ पे कि मान लेते हैं कि भुजाओं का उभैनिष्ट भाजक एक्स है ऐसा करने से क्या होगा कि हमारे पास भुजाएं आ जाएंगी AB 3X फिर AC 4X और BC 5X आशे यह हुआ कि देखिए हमें बुजाओं का अनुपात मालुम था बुजाओं की असल लंबाई तो हमें पता नहीं है अब जब हमें असल लंबाई नहीं पता है तो यानि बुजाओं की लंबाई 30, 40, 50 cm भी हो सकती है 300, 400, 500 cm भी हो सकती है तो कोई न कोई एक अभेनिस्ट भाजक तो है जिसको हमने अनुपात लेने में सबसे जो है विभाजित कर दिया तो असल लंबाई निकालने के लिए हमने उसी अभेनिस्ट भाजक को तीनों बुजाओं की लंबाई के अनुपात के पदों से गुणा करके असल लंबाई लिखती अब चूकी आपको परिमाब दिया गया है 144 सेंटीमीटर तो इससे हमें क्या पता चला कि परिमाब कितना दिया गया है 144 सेंटीमीटर परंदू परिमाब होता क्या है परिमाब है परीधी यानि की जो भी इसकी बाउंडरी है उसका मान बाउंडरी मतलब तीनों बुझाओं का योगफल और तीनों बुझाओं का योगफल अगर हम करने बैठे तो हमें मिलेगा फिर चार एक्स और पांच एक्स और प्रश्ने के अनुसार यह 144 सेंटिमीटर के बराबर दिया गया है तो अगर आप इसको योग करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 12 एक्स जो की 144 सेंटिमीटर के बराबर है और अगर आपने 12 से यहाँ पे भाग दे दिया तो यह X का मान आ गया 12 धान रखे कि X की कोई भी इकाई नहीं होगी क्योंकि X क्या है एक भाजक है अब हम तीनों बुझाओं की असल लंबाई निकाल लेते हैं योटीन यानि की 36 और यह ुत्तरभी सेंटी मीटर में आएगा इसके बाग हमारे upon भी जाएगि 5 जुन अबारा जो की है baş साँंटी मीटर और इसके बाग घाए हैосिआ यानि की शाड़ी हर दाले सेंटी मीटर इस प्रकार से आपने पीन उंकाल लिया जो की हो गया 36 48 और 60 सेंटिमीटर जब आपने इन तीनों बुझाओं का मान निकाल लिया तो अब आप हिरोन सूत्र का प्रियोग करके इसका छेत्रफल भी निकाल सकते हैं तो चलिए अब इसके आगे का प्रश्ण स्वयम करने का प्रयास करिए तो अब हमें यहां पे छेत्रफल निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा आप बताईए हिरोन स्वामले का प्रयोग कर लें क्योंकि हमें तीनों बुझाओं यहां पर पता हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया कि सबसे लंबी बुझा को हम A मान लेते हैं सब फिर B मान लेते हैं उससे चोटी पुझा को और सबसे चोटी पुझा को सी मान लेते हैं ऐसा कोई नियम नहीं है मगर मुझे सरल लगता है इसलिए मैंने ऐसा किया और उसके बाद में एक बार आपको सूत्र लिखके बता देती हूं तो सूत्र तो यह कहता है कि अगर आप किसी माइनिस B और S माइनिस C यहां पर S जो है वो अर्द परीधी या फिर अर्द परिमाप है जिसका आशे यह हुआ कि S क्या होगा परिमाप यानि कि A A प्लस B प्लस C भटा 2 और A प्लस B प्लस C कितना होगा 60 और 48 और 36 का योगफल यानि कि 4 हासिल लगा एक यह हो गया 14 और 144 को आप दो से भाग देंगे तो 72 आ जाएगा तो इस प्रकार आपके पास जो यह 6 रफल है यह कितना होगा S जो कि यहां पर 72 है वो और फिर हमने 72 में से 60 घटाया तो हमें मिला 12 फिर 22 में से 48 घटाया तो हमें मिलेगा 24 और फिर हमने 72 में से 36 घटाया तो हमें मिला 36 और इसका हम अपना गुड़न खंड़न कर लेते हैं तो 72 को लिख लेते हैं 2 गुड़ा 36 फिर 12 को ऐसे ही रहने दे University 24 लेख लेते हैं और पर शक्रेंटर हमारे यह की जोड़ बन चुका है और व्र-ब्रंुटर हमारे पास आ जाएगा वर्ग में यह Live गुना 24 और cm2 और जब हम इसे हल करेंगे तो हमाई पस कितना आएगा ये एक बार हल कर लेते हैं तो यहां पर यह रफ वर कर लेते हैं 36 कितना होगा तो 4 से अगर हम इसे गुना करेंगे तो 24 यानि की 144 और ये 72 और ये आ गया चार और ये 6 और ये 8 तो 864 वर्ग मात्रक और कौन सा मात्रक सेंटीमीटर यानि कि सेंटीमीटर स्कॉयर आपके पास उत्तरा गया इसके छेत्रफल का अभी हमारे पास प्रश्न पूरा खतम नहीं हुआ है क्योंकि प्रश्न में एक और बात पूछी गई और वह बात है कि इस दिये गए त्रिबुज में जो सबसे लंबी भुजा है उसकी संगत उचाई कितनी होगी एक यहां पर हमको एक बात का इस्तमाल करना होगा कि इस त्रिबुज का जो भी हमारे पास domestic चेत्रफल है वह समान ही रहेगा चाय आप उसे किसी भी सूत्र से निकालें तो हिरोन सूत्र से निकालें हुए छेत्रफल को हम यहां पर प्रतिश थापित कर देंगे और लिख देंगे कि यह बराबर होगा आधर गुना अधार अगर हम सबसे लिए साथ ले ले और उसके तीन को आठ से किया तो चौबेस और फिर आठ तो इस तरहां से हमारे पास इस तरह भुज की जो सबसे लंबी भुजा है उसके साथ की तो संगत उचाई है वो हो जाएगी 28.8 सेंटी मीटर तो दो उत्तर एक तो यहां पर शेत्रफल निकालने का और दूसरा सबसे लंबी भुजा की संगत उचाई निकालने का हमने हल कर लिया बहुत ही जादा आविशक प्रश्ण में कहूंगी अगर प्रश्टी परीक्षा की दिश्टी को उनसे इसे देखा जाए आप इस प्रश्ण का अभ्यास करें इसके साथ में और भी प्रश्ण देखें जिसमें आपको नपात दी हों और उनका अभ्यास जरूर करें